नमस्कार, द Cooking Rack में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं डोसा चटनी की रेसिपी। ये चटनी आप खा सकते हैं अलग-अलग साउथ इंडियन डिश के साथ। Peanut Coconut Chutney यानी मूंगफली नारियल की चटनी, जो बहुत जल्दी बन जाती है और साउथ इंडियन डिश के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है। आइए देखते हैं इसके बनाने का तरीका। इस चटनी को बनाने के लिए हमने लिया है कच्चा नारियल डेढ़ कप, जिसके काले वाले छिलके को हमने काट कर निकाल दिया है और इसे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। इसे डालेंगे ग्राइंडिंग जार में। आप इस चटनी में सूखा नारियल या पाउडर वाला नारियल भी यूज कर सकते हैं। साथ में डालेंगे आधा कप भुनी हुई मूंगफली। आप कच्ची मूंगफली को थोड़े से तेल में भी भून सकते हैं या पैन में ड्राई रोस्ट कर सकते हैं। चार सूखी लाल मिर्च का बीज निकाल कर हमने गुनगुने पानी में आधे घंटे के लिए भिगो दिया था, इसे डाल देंगे। इससे चटनी में कलर बहुत अच्छा आता है, पर ध्यान रखें बीज आप ज़रूर निकाल दें, नहीं तो चटनी बहुत तीखी हो जाएगी। साथ में डालेंगे डेढ़ इंच अदरक, जिसे हमने छोटे टुकड़ों में काटा है, और इसमें डालेंगे एक चौथाई कप दही। इसमें डालेंगे आधा चम्मच चीनी। चीनी डालने से चटनी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। एक चम्मच नमक, नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। साथ में डाल देंगे एक कप पानी। अगर आप लहसुन खाते हैं तो दो कली लहसुन भी डाल सकते हैं। इसे हमने अच्छे से ग्राइंड कर लिया है, बिल्कुल बारीक साइज से हमें ग्राइंड करना है और इसे हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है। इसे हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं बाउल में। अगर आपको चटनी थोड़ी पतली पसंद है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी मिला सकते हैं। वैसे ये चटनी गाढ़ी ही अच्छी लगती है। ये चटनी हमारी पिसकर तैयार है, इसे रखते हैं साइड में। और अब बना लेते हैं इस चटनी के लिए तड़का। पैन को मीडियम फ्लेम पर गरम करेंगे और इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल। तेल जब अच्छे से गरम हो जाएगा तब इसमें डालेंगे आधा चम्मच सरसों के दाने। साथ में डालेंगे तीन सूखी लाल मिर्च और इसमें डाल देंगे थोड़े से करी पत्ता। करी पत्ता का टेस्ट चटनी में बहुत अच्छा आता है, इसलिए आप इसे डालें ज़रूर। एक चौथाई चम्मच डाल देंगे हींग। तड़के को अच्छे से भून लेंगे। ये तड़का हमारा तैयार है तो फ्लेम को बंद कर देते हैं और इस तड़के को डालते हैं इस बनाई हुई चटनी के ऊपर। नारियल की चटनी की रेसिपी हमने आपके साथ शेयर किया है, लिंक हमने नीचे दिया है, आप वहां से देख सकते हैं। तड़के को चटनी के ऊपर फैला देंगे। लीजिए, सर्व करने के लिए तैयार है क्रीमी और बहुत ही टेस्टी चटनी। आप इसे डोसा, इडली, उत्तपम के साथ सर्व कीजिए, बहुत टेस्टी लगती है। जब आप इस चटनी को सर्व करें तो तड़के को चटनी में अच्छी तरह से मिक्स कर दें।
आपको रेसिपी पसंद आती है तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिए। इतने आसान तरीके से झटपट बनने वाली चटनी को आप भी ट्राई कीजिए। साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को प्रेस कर दीजिए लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं इसी तरह एक और रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।